हेलो एवरीवन, BPSC के द्वारा जो है syllabus जारी कर दिया गया है और यहाँ पे दो इम्पोर्टेंट जो है प्रमुख बातें हैं, आपको ध्यान देना है। यहाँ पे सबसे पहले तो कहा जा रहा था कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे जो है नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग जो है इसमें syllabus में दिया गया होगा आपके लिए। और दूसरा जो बात है आपका, वो अंग्रेजी भाषा सभी के लिए अनिवार्य होगा। यहाँ पे सबसे पहले आप देख लीजिए, भाग वन में ही दिया गया है। और क्या कुछ क्राइटेरिया होगा यहाँ पे आप लोग रीड कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग इसको पढ़ेंगे। पहले आपका जो भाषा होगा, अर्था होगा, प्रश्नों की संख्या हंड्रेड होगी। भाग वन में आपका जो एग्जामिनेशन होगा पच्चीस मार्क्स का होगा, यानी प्रश्नों की संख्या आपका पच्चीस होगा और मार्क्स जो भी प्राप्त होगा आपका पच्चीस ही होगा। और भाग सेकंड में होगा आपका पचहत्तर प्रश्नों का जो है एग्जामिनेशन होगा। समय का जो आपका अवधि होगा यानी कि दो घंटे का समय मिलेगा। कुल अंक जो होगा आपका हंड्रेड का होगा, यानी कि आपका प्राप्तांक जो है रखा गया है हंड्रेड, यानी कि जितना सवाल आप सही करिएगा उसका एक नंबर मिलेगा। और उसके लिए आप गलत कीजिएगा तो उसका नंबर भी आपको काट लिया जाएगा। यहाँ पे आप नीचे में ध्यानपूर्वक यहाँ पे भी आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है। प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहु वैकल्पिक होंगे, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए अंक की कटौती की जाएगी। तो ध्यानपूर्वक यहाँ भी, भी आप लोग देख लीजिएगा। बाकी थोड़ा सा यहाँ पे और देख लीजिए आप लोग, प्राथमिक से उच्च माध्यमिक विद्यालयों के सभी अध्यापक के लिए यहाँ पे दिया गया है, ये अध्यापक के लिए बोला गया है। और इस पे पत्र में दो भाग होंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही लिए पहले। और यहाँ पे जो लिखा गया है भाग टू में हिंदी भाषा, उर्दू भाषा या बांग्ला भाषा, तीनों भाषा में से किसी एक भाषा का चुनाव करना होगा। आप कौन सी भाषा में जो है सेकंड जो है आपका भाषा का जो पेपर होगा वो कौन सी भाषा का होगा, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना ऑप्शन रहेगा। इस पत्र का अर्हतांक कम से कम तीस परसेंट लाना अनिवार्य होगा, याद रखिएगा। आगे जो कुछ भी लिखा गया समान अध्ययन से डेढ़ सौ जो है आपका प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ रहेगा, समय दो घंटा मिलेगा, अंक जो मिलेगा डेढ़ सौ ही मिलेगा। प्राथमिक विद्यालय के अध्यापकों के लिए ही दिया गया है यहाँ पे, तो सारा कुछ प्राथमिक विद्यालय के अध्यापक के लिए ही यह जो है सारा अर्हता जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है। और बाकी आप उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए भी जो यहाँ पे लिखा गया है सारा कुछ आप देख लीजिएगा, ध्यानपूर्वक इसको आप रीड कर लीजिएगा। आप लोग रीड कर ही लिए होंगे और जो लोग नहीं किए हैं वो लोग कर लीजिएगा। समान वर्ग के लिए जो यहाँ पे रखा गया है चालीस परसेंट लाना अनिवार्य होगा। पिछड़ा वर्ग के लिए साढ़े छत्तीस परसेंट यानी छत्तीस पॉइंट फाइव परसेंट और पिछड़ा वर्ग के लिए आपका यहाँ पे दो बार लिख दिया गया है, एक पिछड़ा वर्ग होना चाहिए और एक यहाँ सॉरी यहाँ पे लिखा गया अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस परसेंट तो लाना अनिवार्य होगा। अनुसूचित जाति जो है और दिव्यांग जो विकलांग हैं उनके लिए बत्तीस परसेंट लाना अनिवार्य होगा। अगर इतना जो लोग नहीं प्राप्त करते हैं तो वो समझ लीजिए कि प्रतियोगिता परीक्षा से बाहर हो जाएंगे, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है। तो यही कुछ निकल करके syllabus में मेंशन किया गया है। लेकिन जहाँ पे भी आप देखिएगा तो यहाँ पे लगभग प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों के लिए ही दिया गया है और उच्च उच्चतर माध्यमिक विद्यालय के लिए सबके लिए अलग अलग जो है यहाँ पे दिया गया है। लेकिन नेगेटिव मार्किंग और यहाँ पे प्राथमिक में आपका English जो है कंपलसरी दिया गया है। बाकी आप लोग रीड कर लीजिएगा, आगे तक पढ़ लीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। कमेंट जरूर कीजिएगा, आपका जो भी सुझाव होगा। धन्यवाद।